ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है। राज्य में पहले से ही सुगंधित तंबाकू पर प्रतिबंध लगा है। इसके बाद भी तंबाकू की धड़ल्ले से बिक्री की जा रही थी। लॉकडाउन में जहां पान ठेले बंद थे, वहीं दूसरी ओर चोरी छिपे गुटखा मिल रहा था। अब कई महीनों बाद अन्न व औषध प्रशासन विभाग द्वारा सुगंधित तंबाकू को लेकर एक्शन मोड में आया है। इसी बीच रामदासपेठ क्षेत्र में पान ठेलों पर बड़ी कार्रवाई की गई और माल जब्त किया गया। राज्य भर में सुगंधित तंबाकू की बिक्री पर रोक है। इसके बावजूद अब तक धड़ल्ले से बिक्री की जा रही थी, लेकिन पिछले महीने भर से पुलिस के साथ ही अन्न व औषध प्रशासन विभाग द्वारा कार्रवाई शुरू की गई है। पिछले दिनों तंबाकू बनाने वाले कुछ गोदामों पर कार्रवाई की गई। अब अन्न व औषध प्रशासन विभाग ने रामदासपेठ में कार्रवाई को अंजाम दिया। विभागीय सह आयुक्त सुरेश अन्नपुरे ने विशेष मुहिम चलाई ताकि बिक्री पर रोक लगाई जा सके। रामदासपेठ क्षेत्र में रविराज धाबर्डे, अनंत कुमार चौधरी, अमर सोनटके, आनंद महाजन के दल ने अभय देशपांडे के नेतृत्व में बाबा पान सेंटर, ताज फ्रेंड पान शॉप, पांडे पान मंदिर, इन पर छापा मारकर आठ हजार चार सौ तिहत्तर रुपए मूल्य का साढ़े चार किलोग्राम माल जब्त किया है। इन सभी पान ठेले वालों पर बजाज नगर पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज की गई है। एक अन्य कार्रवाई में अन्न व औषध प्रशासन विभाग ने यूनिक फ्रोजन फूड कॉरपोरेशन पर बिना लाइसेंस व उचित अनुमति के बिना आइसक्रीम बेचने के आरोप में जब्ती कार्रवाई की। कुल एक सौ छप्पन किलो आइसक्रीम जिसकी कीमत इकसठ हजार छह सौ रुपये बताई गई, बिना लाइसेंस खाद्य सामग्री की बिक्री नहीं की जा सकती है।